Hello everyone, welcome back to my youtube channel on motivational series So guys, आज का जो episode है, वो है episode number 3 on topic How to come to know about your hidden talent आज की generation को यह बहुत ही problem हा रही है कि उनको पता ही नहीं होता कि उनका talent क्या है और वो आगे क्या कर सकते है and वो बस अपना पठाई कंप्लीट करके आगे jobs की तलाश में चले जाते हैं बड़ उनको पता ही नहीं होता कि उनका main talent क्या है, वो किस चीज में आगे अपना कर सकते है तो आज हम इस चीज के बारें बात करेंगे कि हम कैसे पता कर सकते हैं कि हमें talent क्या है और हम आगे किस चीज में successful हो सकते हैं तो guys, हमने क्या करना है, हमने एक list बनानी है जिस लिस्ट में हम लिखेंगे अपनी hobbies और अपने टैलेंट के बारे में Hobbies, for example, हम उसमें लिखेंगे हमें किस-किस चीज़ का शोंग है For example, singing, dancing, book reading, novel writing और ऐसी बहुती चीज़े इसका हमें शोंग होता है हम करना पसंद करते हैं, maybe gardening हो या से cooking हो, कुछ भी हो सकता है बिना थके कर सकते हैं और जिस चीज़ में हम आगे इंप्रूफ करके बहुत अच्छा कर सकते हैं तो उन hobbies की list बनाकर आप उनमें से देखिए कि आपका इसमें टैलेंट क्या है तो guys, टैलेंट होता क्या है? टैलेंट वो है जिसमें हमें बिना थके, हम वो चीज़ करे और मन से करे तो वो चीज़ हमें चाहिए अपने काम में, ना कि वो चीज़ की हमारी मजबूरी है या हमें सिरफ money earn करनी है इस वज़ा से हमें वो काम करना है because अगर हम वो काम करेंगे जिसमें हमारा मन नहीं है, सिरफ हम money के लिए कर रहे है तो वो काम हम कभी अच्छे से नहीं कर पाएंगे और अगर हम कर भी रहे हैं, तब भी हमें उसमें इतने जादा efforts देने पड़ेंगे और वो चीज फिर भी उतनी सही से नहीं होगी, जितनी वो चीज हो सकती है जो हमारे talent के साथ related है तो वो बहुत ज़रूरी है कि हम वो काम करें जो हमारा talent कहता है और उसको अच्छे से करें ताकि हम उसमें और successful बहुत जल्दी हो सके तो please make a list and choose your hobby today अपना talent आज ही पता करो कि आपका talent क्या है उसकी बाद है जैसे मैंने आपको बताया अभी कि आप एक list बनाओ और list में अपनी hobbies अपने talents के बारे में लिखो तो आप ऐसा नहीं है कि आप एक ही talent को चूज करो आप एक ही hobby को चूज करो किसी भी hobby को अगर आपको लगता है कि आपको dance, singing या आपको novel writing का शौग है मैं आप सिर्फ example ले रही हूँ तो आप इन तिनों को एक time पे कर सकते हो ज़रूरी नहीं है कि आपने singing पे ही ध्यान देना है आपने dancing पे ध्यान देना है आप novel writing पे देना है आप dancing classes लगा सकते हो आप singing classes लगा सकते हो novel writing के लिए आपको किसी class के जरूरत नहीं है अगर आपको इसका शौग है तो आपको खुद पता होगा कि इसमें कैसे क्या है और आप ये free time पे घर पे वीकेंड पे कर सकते हो तो ये सिर्फ काम वो कर सकता है जिसका मन हो जो आप आगे अपना कुछ करना चाता हो तो उसके लिए आप फी dedication बहुत ज़रूरी है पहली बात तो तो आप 2-3 topics चूज करो लिस से और उस पे work करना start करो अब आपका talent आपको पता लग गया है कि आपके ये 2-3 talents है आपने इस में से कुछ देखना है कि आप आगे future में क्या कर सकते हो जब आप चूज करो जब आपने तीनों चीजों को apply कर लिया है उन में से choose कर लिया है कि आप किस चीज में best हो आप क्या चीज को आगे pursue कर सकते हो तो उस चीज के बारे में sure रहो यह नहीं मैं बोल रही कि आप दो तीन जो talents आपने देखे दिया आप तीनों में नहीं आगे कर सकते हैं आप कर सकते हो अगर आप talented हो तो आप कर सकते हो तीनों में भी आगे अगर आपको है कि आप इतना नहीं कर सकते हो आपने सिर्फ एक टैलेंट की तरफ जाना है तो make sure about your final talent because that final talent ही आपको आगे तक लेके जाएगा अगर आपको अभी भी doubt है कि आपका इस final talent सही नहीं है या आप इसमें नहीं कर सकते हो तो don't be don't do something जिससे आपको आगे जाके problem हो तो आप दो options को लेके भी जा सकते हो कि आपको novel writing का show हों के और आपको dancing का है तो आप एक चीज़ को अपनी hobby की तरह और एक चीज़ को अपनी professional की तरह work कर सकते हो आप दोनों को कर सकते हो बस आपको dedication के जुरूरत है कि आपको हांचे यह करनी है तो करनी है यह नहीं है कि अगर आपने start कर दिया है कुछ आप उसमें laziness दिखा रहे हो आप नहीं कर रहे हो फिर भी तो आप कुछ नहीं कर पाऊगी तो I'm sure guys आपको पतर लग गया होगा कि अपको अपनी होबीस और आपके नहीं तेलेंट में जब आपको कैसी अपना main तालेंट होगा होगा है उपने कैसे क्या कर ठाहुत लिखो उपने यह उन्स कृचे नहीं यह च Cory and subscribe so bye guys